हाय एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि अच्छे होंगे गाइस। तो CODE4EDUCATION में आप सबका स्वागत है। आज की जो वीडियो है वो काफी इंपॉर्टेंट होने वाली है, जैसे कि बैनर और टाइटल से आपने देख ही लिया है। क्योंकि ये टॉपिक मैंने इसलिए चुना है क्योंकि जितने भी लोगों ने मेरे से बात करी है LinkedIn के ऊपर, Telegram के ऊपर और आपका Instagram हो गया या फिर जो भी बुकिंग करते हैं टॉपमेट के ऊपर वन टू वन मेरे से बात करते हैं, सबसे ज्यादा जो कॉमन क्वेश्चन निकल के आया है कि मास्टर डिग्री हमें करनी चाहिए भैया या नहीं करनी चाहिए। तो मैंने सोचा इसके ऊपर एक वीडियो बना देते हैं जिससे कि बाकी लोगों का भी डाउट क्लियर हो जाए। और ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस भी है गाइस, क्योंकि मैं भी अभी मास्टर डिग्री कर रहा हूँ, तो कौन से कॉलेज से कर रहा हूँ, कौन से फील्ड में कर रहा हूँ, ये भी मैं बताऊंगा आपको इसी वीडियो के अंदर, और क्यों मेरे को करने की जरूरत पड़ गई, ये सारी चीजें डिस्कस करेंगे इसी वीडियो के अंदर, और किन लोगों को करना चाहिए ये भी। ओके, तो बहुत कुछ है इस वीडियो के अंदर, वन बाय वन कवर करूंगा मैं सारे के सारे पॉइंटर को, और आपको जिससे कि क्लैरिटी मिल सके कि कितना इंपॉर्टेंट है डिग्री का और कितना इंपॉर्टेंट है स्किल का, ये सारी चीजों को भी मैं कंपैरिजन करके बताऊंगा इसी एक वीडियो के अंदर। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो पूरी देखिएगा। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑल पे क्लिक करें, जिससे कि वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसे कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि Master Degree Important है या नहीं है। अब देखिए, बहुत ज्यादा ये टॉपिक जो है ना, ये क्वेश्चन है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट वहां हो जाता है कि अगर आप गवर्नमेंट जॉब कर रहे हैं तो वहां पे अगर आपको प्रमोशन चाहिए तो जितनी ज्यादा एजुकेशन आपकी अप होगी तो उसके बेस पे आपको वहां पे अच्छी पे मिलता है वहां पे, ठीक है। तो वहां पे यस Master Degree Important है। अब बात करें IT से रिलेटेड कि IT में इसका कितना इंपैक्ट है। यस, अगर IT में भी अगर आप कर रहे हैं, आपके जॉब है, आपने 3 साल या 4 साल या 5 साल जो भी आपने एक्सपीरियंस गेन कर लिया है, अब आप चाहते हैं कि आप स्क्रम मास्टर बनना है या मैनेजर बनना है या आर्किटेक्ट में जाना चाहते हैं, हायर प्रोफाइल है ये सारी की सारी जिनके ऊपर ऑलरेडी मैंने वीडियोस बना रखी हैं, तो यस आपको मास्टर डिग्री करनी चाहिए। वो भी आपके डिपेंड ऑन कि आपका करियर किस साइड में आप ले जाना चाहते हैं, टेक्निकल रखना चाहते हैं या नॉन टेक्निकल रखना चाहते हैं, it means कि मैनेजमेंट की तरफ ले जाना चाहते हैं, वो सारी चीजें आपको यहाँ पे देखनी होगी। तो इन सिनारियोज को देखने के बाद में ही आप डिसाइड कर सकते हैं कि हाँ ये मास्टर डिग्री आपके लिए परफेक्ट है या नहीं है। ओके, तो जैसे कि मास्टर डिग्री आज के टाइम पे इंपॉर्टेंट है या नहीं है, यस इंपॉर्टेंट है, बट वो हर केस में नहीं है। जैसे कि आपने देखा होगा एग्जांपल, सपोज किसी कैंडिडेट ने 11th और 12th के अंदर कॉमर्स या साइंस के थ्रू उसने स्टडी करी है, करेक्ट, और वहीं पे एक स्टूडेंट ने आर्ट्स के थ्रू स्टडी करी है 11th 12th के अंदर। अब दोनों कैंडिडेट्स पास आउट हो जाते हैं 12th में। अब उसके बाद में जो आर्ट्स वाला कैंडिडेट था उसने बीए की डिग्री ले ली, ओके, जो कि नॉन IT है डिग्री, जो रिलेवेंट नहीं करती प्रोग्रामिंग से रिलेटेड, कोडिंग से रिलेटेड। और वहीं पे जो कंप्यूटर साइंस वाला और जो बीकॉम कॉमर्स वाला कैंडिडेट था, उसने बीकॉम कर लिया या उसने फिर बीटेक में एडमिशन ले लिया, तो उसमें क्या हुआ उसके साथ में कि उसको थोड़ा सा बेनिफिट मिल जाएगा वहां पे कि वो वहां पे प्रोग्रामिंग से रिलेटेड मैथ हो गई, थोड़ी सी मैथ कंप्यूटर साइंस उसके पास में आ गई थी पहले से ही, तो वहां पे थोड़ा उसके पास में एडवांटेज है उस चीज से रिलेटेड। बट ऐसा नहीं है कि दोनों को जॉब नहीं मिलेगी, इट मीन्स कि बीए वाले को जॉब नहीं मिलेगी और उसको मिल जाएगी, बीए वाले को भी जॉब मिलेगी, बट बीए वाले को क्या करना पड़ेगा, एडिशनल डिप्लोमा करना पड़ेगा उसे बाहर से, प्राइवेट गवर्नमेंट जिस भी इंस्टीट्यूट से वो करना चाहे, तब जाके उसका करियर स्टार्ट हो पाएगा अगर वो आईटी में करना चाहता है तो। तो अब जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो साइंस वाले या कॉमर्स वाले कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने बीकॉम कर रखा है, अगर आप चाहते हैं, आप आ चुके हैं आईटी के अंदर, सबसे पहले मैं बात करूंगा जो ऑलरेडी वर्क कर रहे हैं, अगर वो चाहते हैं अपने ग्रोथ को और ज्यादा इनहेंस करना, मानिए अभी आप मिड रेंज की कंपनी में या स्टार्टअप में है या कोई भी प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी में है, आप चाहते हैं आगे बढ़ना अपने आप को, तो अगर आपका कुछ एक्सपीरियंस हो चुका है तो मेरा सजेशन यही रहेगा कि आप आज के टाइम पे ऑनलाइन मोड भी हमारे पास में अवेलेबल है। जैसे कि आप सबको पता होगा 3 डिग्री के मोड है हमारे पास में, आपका रेगुलर तो है ही हमारे पास में, डिस्टेंस भी है और अब ऑनलाइन मोड भी आ चुका है। तो आप ऑनलाइन मोड के थ्रू अपनी डिग्री को ले सकते हैं। उसके लिए आप अलग-अलग कॉलेजेस, जो भी आपके वेरीफाइड कॉलेजेस हैं जिसमें भी आपको अच्छा लगे, जिसकी भी फीस आपके लिए सूटेबल हो, वहां से आप कर सकते हैं और वो आपको जरूर हेल्प करेगी। अब किस केस में करेगी, जैसे मैंने आपको बताया कि सपोज आपको मैनेजर बनना है या आर्किटेक्ट की प्रोफाइल पे जाना है, तो उस वाली प्रोफाइल्स में आपको हेल्प कर सकती हैं। लाइक एमबीए करना चाहते हैं आप, क्योंकि आपको मैनेजमेंट करना है, करेक्ट, तो एमबीए कर सकते हैं। अगर आपको टेक्निकल बनना है, आर्किटेक्ट की जाना है, आपको सॉल्यूशन आर्किटेक्ट की तरफ निकलना है, तो आप एमसीए कर सकते हैं। जिन्होंने भी आपका बीसीए नहीं करा होगा और जिन्होंने करा भी है बीसीए वो भी कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि नॉन आईटी वालों के लिए ही मैं ये सजेशन दे रहा हूं, मैं जो करके आए हैं जिनके पास डिग्री है उनको भी मैं सजेशन दे रहा हूं। अगर आप चाहते हैं अपने करियर को और थोड़ा सा इन्हेंस करना और ज्यादा हाई प्रोफाइल पे बैठना, क्योंकि एक बार आप एंट्री तो ले लेंगे, एंट्री लेने के बाद में जो दूसरी प्रोफाइल्स हैं उस पर भी तो स्विच करना, उसको प्रमोशन कहते हैं, उस पर भी तो स्विच करना आपको आना चाहिए। तो उसमें आपकी मास्टर डिग्री डेफिनेटली हेल्प करेगी गाइस। अब एक क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि हाई पे जॉब है क्या मास्टर डिग्री के बाद में। जैसे कि सपोज एक कैंडिडेट है, उस कैंडिडेट ने क्या करा कि पहले बैचलर भी कर लिया और मास्टर भी कर लिया, तो उसकी सैलरी आपकी बैचलर वाले से ज्यादा होगी एज अ फ्रेशर लेवल पे। ये डिपेंड करता है कंपनी टू कंपनी, वेरी करता है सारी चीजें। अब सपोज उसने क्या करा, प्रोडक्ट बेस्ड की कंपनी को पिक करा और उसका इंटरव्यू क्रैक हो गया, तो यस प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी उसको ज्यादा पे करेगी as compare to service based company. अगर वो सर्विस बेस में भी गया तो उसमें भी सर्विस बेस में आपको पता है अलग-अलग टाइप की कंपनीज हैं, तो वहां पे भी उसका सैलरी स्ट्रक्चर अलग होगा आपके कंपेयर में। ओके, तो ये सारी चीजें सिनारियोज हैं जो मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है। अब आपको क्लैरिटी मिल रही होगी कि क्यों और क्यों करनी चाहिए आपको और फ्यूचर पर्सपेक्टिव क्या है, स्किल को हम ज्यादा तवज्जो दें या डिग्री को दें। देखिए स्किल्स को दो, मैंने आपको हमेशा देखा होगा आपने, मैं हमेशा स्किल्स की बात करता हूं, करेक्ट। अब मेरे को क्या करना है, अब मेरे को अपनी पोस्ट को इनहेंस करना है और आगे लेके जाना है मेरे को, करेक्ट।
तो मैंने क्या करा, इसीलिए मैंने अभी अपनी पोस्ट ग्रेजुएशन में एडमिशन लिया, मैंने ऑनलाइन मोड को चुना है गाइस। ओके, उसके अंदर मैंने अभी एमसीए चुना है, मास्टर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन को। अब इसके अंदर जो भी चीजें मैं पढ़ रहा हूं अभी, वो सारी चीजें आने वाले टाइम में वीडियोस देखने को मिलेंगी, पूरा कोर्स देखने को मिलेगा आपको। और यस, मैं कर रहा हूं आपका सिक्किम मणिपाल यूनिवर्सिटी से ये चीज अभी, और देखते हैं कितना बेनिफिट होता है, क्योंकि जितनी भी चीजें मेरे को बेनिफिट करेंगी वो आपको वीडियो के थ्रू मिलते ही जाएंगी वन बाय वन करके, और जो भी एक्सपीरियंस रहेगा वो मैं आपको बताऊंगा। बट पर्सनल, ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है कि यस, ये करनी चाहिए, क्योंकि जैसे कि सपोज हम नॉन रिलेटेड आईटी वाले हैं, सपोज बीए करके आए हैं और उनकी डिग्री अलग तरीके से है, तो उन लोगों को जरूर करना चाहिए आपका ये मास्टर डिग्री। और मास्टर डिग्री के अंदर ऑप्शंस बहुत हैं आपके पास में, बट मैं एमए की तरफ नहीं जाऊंगा। ओके, एमए भी, भी अगर आपको एमए करना है तो इंग्लिश से करिएगा, इंग्लिश लिटरेचर के अंदर करिएगा, तो वो थोड़ा सा आपको मैनेजमेंट में हेल्प कर सकती है। अदरवाइज आप एमबीए और एमसीए की तरफ ही रहें तो ज्यादा बेहतर होगा। और दो साल का है पीरियड ये, आप देखेंगे आपकी फीस क्या लग रही है अलग-अलग कॉलेजेस में, उसके अकॉर्डिंग आप सेट कर सकते हैं चीजों को। तो ये बेनिफिट है आप सबके लिए। तो ये आप समझ गए कि कितना इंपॉर्टेंट है डिग्री का रोल आफ्टर ज्वाइनिंग कंपनी। उससे पहले है ही, उससे पहले आपको क्या है कि बस एंट्री करने के लिए सारी कंपनी में नहीं, मैंडेटरी नहीं है डिग्री, ध्यान रखिएगा। बट यस, बहुत सारी कंपनीज ऐसी हैं जिसमें मैंडेटरी है, जिसके आपको आईटी के अंदर आना है तो आपको डिग्री दिखाना ही पड़ता है कि आपने डिग्री करी है या नहीं। उसी के बेस पे वो सिलेक्शन करते हैं, उसी के बेस पे आपको इंटरव्यू में बैठने देंगे वो लोग। बट अगर आपको थोड़ा सा एक्सपीरियंस हो जाता है तो उसके बाद में बहुत सारी कंपनीज ऐसी हैं कि बिना डिग्री के भी आपका काम चल जाएगा अगर आपने डिप्लोमा ले रखा है बाहर से, तो वो भी गवर्नमेंट या प्राइवेट जो भी हो आपके पास। तो बात करते हैं कि आज के टाइम पे डिग्री इंपॉर्टेंट है भी या नहीं। यस, इंपॉर्टेंट है, जो भी मैंने चीजें अभी बताई हैं उसके अकॉर्डिंग आप समझेंगे इंपॉर्टेंट है। फ्यूचर में आपकी हो सकता है कि स्किल्स को और ज्यादा तवज्जो दी जाए, जैसे अभी स्टार्ट हो तो चुका है स्किल्स के ऊपर कि आपको अपॉर्चुनिटी मिल रही है बिना डिग्री के भी, बट अभी भी बहुत सारी कंपनीज ऐसी हैं जो कि स्टिक है अपने ओल्ड प्रिंसिपल्स पे कि वो चाहें तो उसी को पिक करेंगे जिसके पास में डिग्री है, और जिनके पास में स्किल्स हैं उनको वो रिजेक्ट कर देते हैं। एक अच्छी कंपनी में जाने के बाद में डेफिनेटली आपके पास में अपॉर्चुनिटीज आती हैं, मेरे पास में भी आ रही हैं आजकल, बहुत सारी कंपनीज आती हैं, बट आपको आप डिसाइड करना पड़ेगा कि आपको कौन सी प्रोफाइल तक पहुंचना है, किस पोस्ट तक जाना है आपको, और उस पोस्ट तक पहुंचने के लिए किन सारी चीजों का आपको यूज करना है, किन सारी चीजों को आपको और इनहेंस करते चलना है अपनी लाइफ में। फ्यूचर पर्सपेक्टिव से मैंने ऑलरेडी बता दिया आपको कि हाँ किस तरीके से आपको सोचना चाहिए और ये डिग्री वाला मैटर कहाँ तक आपको लेके जा सकता है, ठीक है। और उम्मीद करता हूँ कि ये क्लियर हो गया होगा ये भी डाउट आपका। नेक्स्ट, इसके बाद में स्किल्स के बारे में भी मैंने बात कर ली आपके लिए कि स्किल्स कितनी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि स्किल ही आपको सर्वाइव करवाएगी किसी भी कंपनी में, वो स्टार्टअप हो या मिड रेंज की कंपनी हो या फिर एमएनसी हो, किसी भी कंपनी में आप रहेंगे स्किल ही मैटर करती है। और स्किल भी आपको साइड बाय साइड इनहेंस करनी चाहिए, क्योंकि कोई चीज आज, आज ट्रेंड पे चल रही है तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो आगे भी चलेगी, आपको और इनहेंस करना पड़ेगा। एक टेक्नोलॉजी के बाद में दूसरी टेक्नोलॉजी पे आपको हाथ डालना चाहिए, और फ्यूचर में भी बहुत सारी नई नई टेक्नोलॉजीज आएंगी, उन पे भी आपको आप आने वाली टेक्नोलॉजीज पे भी अपना हाथ इनहेंस करना चाहिए मेरे हिसाब से। ओके, तो ये अगर इसका कंक्लूजन निकालें कि किस तरीके लेके जाएं कि डिग्री करें या नहीं करें मास्टर डिग्री, मेरे हिसाब से मास्टर डिग्री उनको करनी चाहिए जिनके पास में ऑलरेडी डिग्री नहीं है, आईटी से रिलेटेड नॉन रिलेटेड की डिग्री है उनके पास में, तो उनको डेफिनेटली मास्टर डिग्री करनी चाहिए। और अगर सच में आपको नीड है, आप किसी कंपनी में अभी काम कर रहे हो और आपको पोस्ट हाइक चाहिए लेवल का, मानिए आपका लेवल अप करना चाहते हैं, बहुत हाई करना चाहते हैं, मैनेजर पे, अभी डेवलपर से सीधा मैनेजर बनना चाहते हैं या फिर आर्किटेक्ट बनना चाहते हैं, तो उस केस में डेफिनेटली अगर आप ये कर लेंगे मास्टर डिग्री तो वो आपको हेल्प करेगी। बहुत सारी कंपनीज में आपको आज भी वही पैटर्न फॉलो हो रहा है, इसीलिए मैंने सोचा इसके ऊपर एक वीडियो बनाते हैं कि क्लियरिटी मिल सके। तो उम्मीद करता हूं जो भी मैंने इस वीडियो के अंदर बात करी है आपको क्लियरिटी मिल गया होगा कि क्या चीज करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। तो उम्मीद है इससे रिलेटेड और भी कोई डाउट है या आप जानना चाहते हैं कि मैंने जो अभी एडमिशन लिया उसमें क्या कोर्स है, क्या चीजें हैं, क्या फीस थी, तो कमेंट करके जरूर बताइएगा कि मैं इसके ऊपर वीडियो बनाऊं या नहीं बनाऊं। और अगर वीडियो पसंद आए हो तो लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट करें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें गाइस। तो मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट वीडियो के अंदर, जब तक के लिए till then bye bye guys.